Hi guys, welcome back to my channel. Guys, आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि अगर आपने smoothening, Rebonding या Keratin करवाई है तो आपको किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, कौन सी मिस्टेक्स आपको नहीं करनी चाहिए। अगर आप इन बातों का ध्यान रखेंगे, ये वाली मिस्टेक्स नहीं करेंगे तो आपकी smoothening लंबे टाइम तक चलेगी, आपके बालों को कोई भी नुकसान नहीं होगा। मैंने कुछ ऐसी गलतियाँ की हैं जिस वजह से मेरे बाल थोड़े ख़राब हो गए हैं, तो आज मैं आपके साथ वही सारी मिस्टेक्स शेयर करूँगी। तो गाइज़ देखिए, मैंने करवाई है smoothening. मुझे smoothening करवाए एक डेढ़ महीना हो चुका है। तो एक, एक सबसे ज़्यादा एक डेढ़ महीना ही हमें अपने बालों का सबसे ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है। अगर एक महीना हम अपने बालों का अच्छा ध्यान रखेंगे तो हमारे बाल लॉन्ग टाइम तक बिल्कुल स्ट्रेट रहेंगे, सिल्की रहेंगे, सॉफ्ट रहेंगे, हमारे बालों में बेंड बिल्कुल भी नहीं पड़ेगा। तो आपको कुछ बातों का ख़ास ध्यान रखना पड़ेगा जिस वजह से आपके बाल बिल्कुल स्ट्रेट रहेंगे। सबसे पहले तो आपको अपने बालों पर बार-बार कॉम्बिंग करनी है, बालों में टैंगल्स बिल्कुल भी नहीं पड़ने देने हैं, बार-बार बालों में कॉम्बिंग करनी है। कॉम्बिंग करने से आपके बाल बिल्कुल स्ट्रेट रहेंगे, बालों में टैंगल्स नहीं पड़ेंगे। और सबसे ज़रूरी बात कि आपको अपनी अलग से कॉम्ब यूज़ करनी है। जो कॉम्ब सभी यूज़ करते हैं वो कॉम्ब आपको यूज़ नहीं करनी, अपनी कॉम्ब्स आपको अलग रखनी है जिसे आपको नीट एंड क्लीन रखना है। तो गाइज़ आपको ना जब आपने Rebonding करवाई है तो उसके कुछ दिन तक आपको बालों को कानों के पीछे बिल्कुल भी नहीं करना है। अगर आप अपने बालों को कानों के पीछे करेंगे तो जितने बाल आप कानों के पीछे रखेंगे उतने बाल आपके बेंड हो जाएंगे, वहाँ से आपके बाल फोल्ड हो जाएंगे, वो बाल दोबारा नहीं ठीक होंगे। जिस शेप में आप रखेंगे उसी शेप में आपके बाल रह जाएंगे। अगर आप अपने बालों को सीधा रखेंगे तो आपके बाल हमेशा सीधे ही रहेंगे। बस ये कुछ बातों का ध्यान आपको सिर्फ एक महीने के लिए रखना है, उसके बाद आप कुछ भी कर सकते हैं। तो बालों पर ना बहुत ज़्यादा आपको बार-बार नेल्स नहीं लगाने हैं, हाथ बार-बार नहीं लगाना है, इससे आपके हाथों में जितने भी कीटाणु होते हैं वो सारे आपके बालों में जाते हैं। कुछ दिन के लिए आप ऐसा बिल्कुल भी ना करें। ये वाले रबड़ बैंड, हेयर बैंड का आपको यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना है, बिल्कुल पतले वाले रबड़ बैंड का यूज़ नहीं करना, मोटे वाले रबड़ बैंड का यूज़ नहीं करना, हेयर क्लिप्स का यूज़ नहीं करना, टिक टैक का यूज़ नहीं करना। ये सभी चीज़ों का यूज़ सिर्फ आपको एक महीने के लिए नहीं करना है। ये वाले रबड़ बैंड अगर आप डालेंगे ना तो आपके बालों में बैंड पड़ सकता है। वेट हेयर में तो बिल्कुल भी बालों को नहीं बांधना है। वेट हेयर में अगर आप बालों को बांधेंगे तो आपके बालों में बैंड पड़ सकता है। तो गाइज़ आप इस तरह के स्क्रंचीज़ का यूज़ कर सकते हैं जिसे आप इजीली लोकल मार्केट स्टोर में टेन या फिफ्टीन रुपीज़ में बाई कर सकते हैं। ये स्क्रंचीज़ बहुत ही अच्छे होते हैं, इसके सिर्फ दो फोल्ड ही आपको करने हैं।
ये वाले स्क्रंचीज़ का आप यूज़ कर सकते हैं। डिफरेंट डिफरेंट कलर में मार्केट में आए हुए हैं, बहुत अच्छे स्क्रंचीज़, इनका आप यूज़ कर सकते हैं। इससे आप लूज़ पॉनीटेल बना सकते हैं। बहुत ज़्यादा टाइट पॉनीटेल आपको नहीं करनी है। जब आपने smoothening, Rebonding या Keratin करवाई है तो उसके कुछ दिन के लिए आपको ब्रेड बिल्कुल भी नहीं बनानी है। अगर आप ब्रेड बनाएंगे तो आपके बाल फोल्ड हो सकते हैं, आपके बालों में बेंड पड़ सकता है। अगर बालों में बेंड पड़ जाए ना तो बालों की लुक पूरी ख़राब हो जाती है, फिर ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगता है कि हमने smoothening, Keratin या Rebonding करवाई हुई है। सिर्फ कुछ दिनों के लिए इन बातों का ध्यान रखेंगे तो आपके बाल लॉन्ग टाइम तक बिल्कुल सॉफ्ट, सिल्की, स्मूथ, स्ट्रेट रहेंगे। बिल्कुल आसान ये चीज़ें हैं, कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ बालों को ओपन रखें, बालों को नीट एंड क्लीन रखें, बालों पर कॉम्बिंग करें। ब्रेड बिल्कुल भी नहीं बनानी है, सिर्फ कुछ दिनों के लिए। उसके बाद आप लूज़ ब्रेड भी बना सकते हैं। अपने बालों को ओपन रखिए, कानों के पीछे बालों को बिल्कुल भी नहीं करना है। कानों के पीछे ये देखिए जिस तरह से मैंने आपको बताया कि ये पतले वाले रबड़ बैंड का आपको यूज़ नहीं करना है। ये बहुत ही पतला वाला रबड़ बैंड है, जहाँ पर आप ये रबड़ बैंड डालेंगे, अगर ब्रेड करके लास्ट में डाल रहे हैं या फिर पॉनीटेल कर रहे हैं, वहाँ उस जगह पर आपके पूरा बैंड पड़ जाएगा। वेट हेयर में तो रबड़ बैंड का आपको बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है, क्योंकि वेट हेयर में गीले बालों में बैंड पड़ने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। उस गीले बालों में बहुत जल्दी बाल फोल्ड हो जाएंगे अगर आप रबड़ बैंड का यूज़ करेंगे। तो देखिए इस तरह के स्क्रंचीज़ का आप यूज़ कर सकते हैं। इसे बिल्कुल लूज़ करके सिर्फ दो फोल्ड करने हैं। स्क्रंचीज़ का आप यूज़ कर सकते हैं, इससे आपके बालों में ना तो बैंड पड़ेगा ना तो आपके बाल फोल्ड होंगे। पर कुछ दिन के लिए मैं आपको प्रेफर करूंगी कि आप बाल ओपन ही रखिए। जब आप नहाने जा रहे हैं या फिर आपको किचन में काम करना है, उस टाइम आप स्क्रंचीज़ का यूज़ कर सकते हैं। बन आपको बिल्कुल भी नहीं बनाना है, बन तो बिल्कुल भी नहीं बनाना, क्योंकि जब हम बन बनाते हैं तो हमारे सारे बाल फोल्ड हो जाते हैं। जब आप नहाने जा रहे हैं तो आप कैचर अपने बालों में लगा लीजिए फोल्ड करके, और जब आप बाहर आते हैं उसी टाइम आपको अपने बालों को ओपन कर लेना है। ना तो हाई बन बनाना है ना ही लो बन बनाना है। तो गाइस सीरम का यूज़ आपको ज़रूर करना है। कोई भी कंपनी का आप सीरम यूज़ कर सकते हैं। अच्छा प्रोफेशनल सीरम यूज़ कीजिए। अपने हाथों पर पहले इसे आपको रब करना है, लेंथ से स्टार्ट करना है। कभी भी इसे स्कैल्प पर नहीं लगाना डायरेक्ट। अगर आप स्कैल्प पर लगाएंगे तो आपके बाल बहुत ज़्यादा ऑयली हो जाएंगे, चिपचिपे हो जाएंगे। लेंथ पे इसे लगाना है।
जितनी आपके हाथों में अमाउंट बच जाती है उसे आप स्कैल्प पर लगा सकते हैं। अच्छी तरह से कॉम्बिंग करनी है। आप देख सकते हैं कि मेरे बाल थोड़े से फोल्ड हो चुके हैं क्योंकि मैंने ये गलतियाँ की हैं। तो गाइज़ आपको प्रोफेशनल शैम्पू एंड कंडीशनर का यूज़ करना है। मैं मैट्रिक्स ऑप्टिकेयर का शैम्पू एंड मैट्रिक्स ऑप्टिकेयर का कंडीशनर यूज़ करती हूँ। बहुत ही अच्छे वाले प्रोफेशनल प्रोडक्ट है। आप बायोलाज, लॉरियल, मैट्रिक्स कोई भी इनमें से यूज़ कर सकते हैं। ये सभी प्रोफेशनल प्रोडक्ट हैं। Rebonding, Keratin एंड smoothening तीनों में आप ये वाले प्रोडक्ट यूज़ कर सकते हैं। हेयर मास्क हेयर मास्क का आपको महीने में दो से तीन बार यूज़ ज़रूर करना है। अगर जब हम स्मूथनिंग करवाते हैं, Rebonding करवाते हैं तो हमारे बाल बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं, तो ऐसे में मास्क का यूज़ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप कोई भी कंपनी का अच्छा मास्क यूज़ कर सकते हैं। महीने में तीन बार इसका ज़रूर यूज़ कीजिए, इससे आपके बाल बिल्कुल soft soft silky and smooth रहेंगे। बालों को किसी भी तरह का कोई भी नुकसान नहीं होगा। तो गाइस कुछ लोग सोचते हैं कि smoothening करवाने के बाद हमें ऑयलिंग नहीं करनी चाहिए। तो गाइस बिल्कुल आप ये गलत सोचते हैं। जो लोग ये सोचते हैं, आप ऑयलिंग कीजिए, आपको ऑयलिंग ज़रूर करनी चाहिए। Mustard oil, Parachute oil, almond oil, Bajaj almond oil, आप इनमें से कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा हैवी हेयर ऑयलिंग आपको अपने बालों पर नहीं करनी है, बहुत ज़्यादा मसाज नहीं करनी है, हल्के हाथों से अपने बालों पर ऑयलिंग कीजिए। इनमें से कोई भी ऑयल आप यूज़ कर सकते हैं। इन सभी को थोड़ा-थोड़ा मिक्स करके आप यूज़ कर सकते हैं। तो गाइज़ अगर आप इन सभी बातों का ध्यान रखेंगे, ये सभी गलतियां नहीं करेंगे जो मैंने की है, तो आपके बालों में बिल्कुल भी बेंड नहीं पड़ेगा, आपके बाल बिल्कुल भी फोल्ड नहीं होंगे। लॉन्ग टाइम तक आपके बाल सॉफ्ट, सिल्की, स्मूथ, स्ट्रेट रहेंगे, आपकी smoothening टिकी रहेगी। तो गाइज़ होप आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, हो सके तो वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर भी कर देना। होप गाइज़ आपने अभी तक वीडियो को लाइक ज़रूर किया होगा। मैं आगे से और भी अच्छी अच्छी वीडियोज़ आपके लिए बनाती रहूँगी। तब तक के लिए थैंक यू.